नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन पर चर्चा करने वाले हैं और ये जो नोटिफिकेशन है झारखंड में शिक्षक भर्ती क्राइटेरिया से संबंधित है और ये झारखंड सरकार स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग प्राथमिक शिक्षा निदेशालय के द्वारा जारी किया गया है। आप यहाँ पर डेट देख सकते हैं उनतीस एक दो हज़ार चौबीस को। दोस्तों, इस नोटिफिकेशन के ज़रिए जो पूर्व में जो शिक्षक भर्ती प्रक्रिया की जो क्राइटेरिया थी उसमें बहुत सारे संशोधन किए गए हैं और ख़ास करके एक संशोधन प्रमुख है, उसमें बीटेक तथा जो अन्य जो टेक्निकल कोर्स से ग्रेजुएट ग्रेजुएट जो अभ्यर्थी हैं और साथ ही साथ जिन्होंने बीएड अथवा डीएलएड किया हुआ है उनके लिए भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण संशोधन किया गया है, तो उसी को आगे हम देखेंगे। तो आप देख सकते हैं उनतीस एक दो हज़ार चौबीस को ये, ये नोटिफिकेशन निकाला गया है और बाकी चीज़ आप खुद से पाउज करके आप पढ़ सकते हैं और हम जो प्रमुख पॉइंट है उसी को बताएंगे। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं संक्षिप्त नाम, विस्तार और प्रारंभ। तो इस नियमावली का क्या नाम है वो बताते हैं। यह नियमावली झारखंड प्रारंभिक विद्यालय सहायक आचार्य संवर्ग नियुक्ति प्रोन्नति एवं सेवा शर्त तृतीय संशोधन नियमावली 2024 की जाएगी। दोस्तों, ये जो नियमावली है वो किससे संबंधित है? झार सहायक आचार्य संवर्ग की भर्ती के लिए जो वर्तमान में जो प्रक्रिया चल रही है सहायक आचार्य भर्ती की, उससे भी संबंधित है। और इसमें कुल तीसरी बार संशोधन किया गया है, इसलिए इसको तृतीय संशोधन कहा जा रहा है। और ये 2024 में निकाली गई है, इसलिए 2024। इसका विस्तार संपूर्ण झारखंड राज्य में होगा, मतलब ये पूरे झारखंड में यह नियम लागू होगा। यह नियमावली अधिसूचना निर्गत होने की तिथि से प्रवृत्त होगी, यानी कि ये अधिसूचना जब निकाला जाएगा यानी कि उनतीस एक दो हज़ार चौबीस उसी दिन से लागू होगी। इसका कहने का तात्पर्य ये है। तो आप यहाँ देख सकते हैं उर्दू के लिए भी कुछ कुछ यहाँ पर निकाला गया है, तो उसको हम चर्चा नहीं करते हैं। जो मुख्य मुद्दा हम लोग का क्या है कि जो बीटेक तथा अन्य जो टेक्निकल कोर्स से जो जिन्होंने जो ग्रेजुएट हैं और बीएड हैं उनके लिए क्या इम्पोर्टेंट नोटिस है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। दोस्तों, पॉइंट तीन में आप देख सकते हैं सहायक आचार्य संवर्ग नियमावली 2022। इससे पहले एक 2022 में एक नियमावली निकली थी सहायक आचार्य की भर्ती के लिए। उस उस नियमावली में क्या था देखते हैं। गणित एवं विज्ञान शिक्षक कौन बन सकते थे? जिन्होंने मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी अथवा जूलॉजी से जिन्होंने बीएससी किया हुआ हो। और यहाँ पर देखिए, आप देख सकते हैं स्नातक प्रतिष्ठा होना चाहिए, मतलब इन विषयों पर ऑनर्स होना अनिवार्य था। गणित और विज्ञान के शिक्षक बनने के लिए गणित, भौतिकी, रसायन शास्त्र, वनस्पति शास्त्र या प्राणी विज्ञान में ऑनर्स यानी कि प्रतिष्ठा होना जरूरी था। और सामाजिक विज्ञान के शिक्षक के लिए इन विषयों में स्नातक होना जरूरी था। इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, लेखाशास्त्र, व्यापार अध्ययन। तो ये 2022 का नियम था। इसको क्या यहाँ पर देखिए, इसको निम्नवत प्रतिस्थापित किया जाता है, मतलब इस चीज़ को यहाँ पर बदल दिया गया है। जो नया 2024 का जो नियम निकला है उसमें इसको प्रतिस्थापित किया जाता है। तो नया नियम क्या है देखते हैं। गणित और विज्ञान शिक्षक बनने के लिए क्या चाहिए? विश्वविद्यालय अनुदान आयोग डिग्रियों का विनिर्देश के संबंध में जारी अधिसूचना मार्च 2014। दोस्तों, मार्च 2014 में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा कोई एक अधिसूचना जारी की गई थी और उसके उपरांत बोल रहा है अधिसूचित विज्ञान। इस नोटिस में जिस जिस विषय का को अधिसूचित किया गया था उस उससे संबंधित विज्ञान का विषय। दूसरे नंबर पर आप देख सकते हैं अभियांत्रिकी। अभियांत्रिकी यानी क्या होता है, इंजीनियरिंग की जो डिग्री होती है बी या बीटेक। उसके बाद प्रौद्योगिकी। प्रौद्योगिकी में भी बहुत सारे आते हैं जैसे कि बायोटेक्नोलॉजी वगैरह और कोई कोई टेक्निकल कोर्स जिस जो ग्रेजुएट डिग्री का जो इक्विवेलेंट होते हैं। साथ ही साथ कृषि से तथा गणित विषय में से किसी एक में न्यूनतम तीन वर्षीय स्नातक उत्तीर्ण योग्यता धारित करते हों। तो यहाँ पर क्या लिखा है कि न्यूनतम तीन वर्षीय स्नातक, मतलब मिनिमम तीन वर्ष का कोर्स होना चाहिए स्नातक का। तो अभियांत्रिकी का जो कोर्स होता है तीन वर्ष से ज़्यादा का ही होता है, चार वर्ष का होता है। प्रौद्योगिकी में भी वही हाल है, चार वर्षों का होता है। तो आप यहाँ पर इस क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं आराम से। उसके बाद जो दूसरा शर्त यहाँ पर दिया गया है टेन प्लस टू या उच्चतर माध्यमिक, मतलब टेन प्लस टू कहा जाता है या फिर हायर सेकेंडरी भी कहा जाता है या फिर इंटरमीडिएट में आपके ये सब विषय में से दो विषय होने चाहिए, गणित, भौतिकी, रसायन शास्त्र, वनस्पति विज्ञान एवं जीव विज्ञान में से कम से कम दो, दो विषय के साथ उत्तीर्ण होना आवश्यक है।
तो दोस्तों मान लीजिए कि आपने बीटेक किया हुआ है, चार वर्षीय कोर्स है और बीटेक किया है तो आपका इंटरमीडिएट या टेन प्लस टू में ज़रूर गणित भी होगा, भौतिकी भी होगा और रसायन शास्त्र भी होगा। तो यहाँ पर बोल रहा है कि सिर्फ कम से कम दो विषय बोल रहा है, लेकिन आपके तो तीन विषय हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर आप आराम से एलिजिबल हैं। लेकिन इसके साथ साथ में आपको क्या चाहिए, बीएड होना चाहिए या फिर डीएलएड होना चाहिए और साथ ही साथ जेटेट, सीटेट अथवा कोई पड़ोसी राज्य का जो टेट होता है उसमें उत्तीर्ण होना आवश्यक है और साथ ही साथ झारखंड के भी निवासी होना अनिवार्य है। तो यदि आप ये सारे क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं तो आप और बीटेक डिग्रीधारी हैं तो आप गणित और विज्ञान के शिक्षक झारखंड में बन सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं सामाजिक विज्ञान के शिक्षक कौन बन सकते हैं। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग डिग्रियों का विनिर्देश के संबंध में जारी अधिसूचना, मतलब 2014 में कोई एक अधिसूचना जारी किया गया था और उसमें कौन-कौन विषय को मतलब एक लिस्ट बनाया गया था कि इस इस विषय के एलिजिबल होंगे, तो उसी में कला, मानविकी, सामाजिक विज्ञान, वाणिज्य, प्रबंध विषय में न्यूनतम तीन वर्षीय स्नातक, मतलब ये आर्ट्स वालों के लिए है, जो जिन्होंने बीए आर्ट्स से किया है वो सामाजिक विज्ञान से शिक्षक बन सकते हैं। तो ये थे, ये तो हो गया पहला शर्त डिग्री के संबंध में, मतलब बीटेक और इंटरमीडिएट में मतलब फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ तो होता ही है, तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर जो नियम था उसको हम पहले ही बता दिए हैं कि यहाँ पर देखिए, तो बीटेक के साथ आपको बीएड चाहिए और बीएड, बीएड या डीएलएड, और साथ ही साथ में क्या चाहिए आपको, सीटेट पास होना अनिवार्य है, या फिर आप जेटेट पास हैं तो अति उत्तम, या फिर कोई पड़ोसी राज्य से सिक्स टू एट लेवल का टेट पास होना चाहिए। आप चाहे बिहार से हों या बिहार से किए हों, बंगाल से किए हों, उड़ीसा से किए हों, या फिर छत्तीसगढ़ या एमपी यूपी कहीं से भी किए हों, मतलब सिक्स टू एट लेवल का टेट पास, तो आप गणित और विज्ञान के शिक्षक के लिए एलिजिबल हैं। और ये जो पॉइंट फोर है इसमें क्या कहता है आप खुद से पढ़ लीजिएगा, इसको, इस नियम को हटा दिया गया है, विलोपित किया गया है।
उसके बाद वही सब चीज़ें हैं और कितना परसेंटेज चाहिए उसी के बारे में उल्लेखित किया गया है। आप इसको खुद से पढ़ के आराम से समझिए। हम पूरा नोटिफिकेशन को एक एक करके दिखा देते हैं। ये पांचवा पॉइंट है। उसके बाद ये सब देख सकते हैं, ये सब भी हटा के को निम्नवत प्रतिस्थापित किया जाता है। जो ऊपर जो नियम दिया हुआ है इसको <clears throat> परिवर्तन करके ये सब किया जाता है। तो क्या नियम परिवर्तित किया गया है देखते हैं। स्नातक और प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा चाहे जिस किसी नाम से जाना जाता हो, मतलब स्नातक होना चाहिए और या इसका समकक्ष, और प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा, दो मतलब डीएलएड दो वर्षीय होता है, वो होना चाहिए। उसके बाद अथवा बोल रहे हैं न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक या स्नातकोत्तर एवं शिक्षा शास्त्र में बीएड। तो वही है जो बीएड या डीएलएड के समकक्ष जो डिग्री होती है। और ये सब चीज़ें मैंने पहले ही बता दिया है, तो आप अपना खुद से पढ़ लीजिए क्या क्या परिवर्तन किया गया है। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो एग्ज़ाम का पैटर्न होने वाला है वो दिया हुआ है क्लास वन टू फाइव के लिए, मतलब ये 2022 का था। देखिए वन टू फाइव के लिए जो एग्ज़ाम का स्वरूप होगा वो यहाँ पर दिया हुआ है। तो देखते हैं पेपर वन होगा, इसमें माध्यमिक परीक्षा के अनुरूप मातृभाषा में से कोई एक, मतलब जो माध्यमिक परीक्षा यानी कि जो मैट्रिक में आपका कोई एक भाषा होगा, हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत या कोई भी अन्य क्षेत्रीय भाषा, तो उनमें से एक आपको चूज करना है। आप हिंदी या जो भी आपका मैट्रिक में हो उसके अनुसार एक पेपर वन के लिए चूज कर सकते हैं कोई एक लैंग्वेज। इसका प्रश्नों की संख्या होगी एक और इसका जो पूर्णांक होगा सौ नंबर का, समय होगा दो घंटा का। और बी में देखिए, कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग अधिसूचना दिनांक इतना दिनांक से अधिसूचित भाषा में से कोई एक भाषा। दोस्तों पेपर टू में क्या रहेगा आपका, जो झारखंड की जितनी भी क्षेत्रीय भाषाएं हैं और साथ ही साथ हिंदी, उर्दू, संस्कृत, बांग्ला, उड़िया, उनमें से या और जो झारखंड की जो क्षेत्रीय भाषाएं हैं, पंचपरगनिया, नागपुरी, कुरमाली, खोरठा या जो जनजातीय भाषाएं हैं, संथाली हो, मुंडारी वगैरह, तो उनमें से जो भी आपकी पसंद की भाषा हो उसको पेपर टू में रख सकते हैं। ये भी सौ प्रश्नों का होगा, पूर्णांक सौ अंकों का, समय दो घंटे की। उसके बाद पेपर थ्री में क्या है, सामान्य ज्ञान एवं समसामयिकी, सामाजिक विज्ञान, विज्ञान एवं गणित, सामान्य ज्ञान एवं समसामयिकी पचास नंबर का रहेगा, पचास क्वेश्चन पचास अंकों का, सामाजिक विज्ञान से पचहत्तर क्वेश्चन पचहत्तर अंकों का, विज्ञान एवं गणित पचहत्तर अंकों का पचहत्तर क्वेश्चन रहेगा। इस तरह से कुल तीन सौ प्लस अंक होंगे। और जो विशेष प्रशिक्षित सहायक आचार्य का जो सिलेबस है वो इस प्रकार से होगा। इसमें बाल विकास को ऐड किया गया है, बस यही फर्क है। और जो स्नातक स्तरीय विशेष प्रशिक्षित सहायक आचार्य है उसके लिए ये सिलेबस रहेगा। तो ये नोटिस आप देख सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे कोई नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।